इडी महेंगाई यह सभी बहाने हैं इस अभी मुद्दों पर एक सप्ता से और यह प्रकार से देखें तो जब से सदन शुरू हुआ तब से कॉंग्रेस विरोध भी कर रही है प्रदसन भी कर रही है है आज क्या था हरोध प्रदसन करते हैं तो वैसे ही प्रदसन करते हैं जो कपड़े घर से पहन कर आये हैं उसी कपड़ों में करते हैं मगर आज पांच अगस्त हैं आज ही के दिन करोडों लोगों की अस्था का क्यंद्र तो राम जन्मगुमी है वहाँ पर इस देश के लोगप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भूमी पूटन की है जाड़े 500 साल से एक समस्या अधर में लटकी हुई थी अजादी के बाद ज्यादा तर समय कॉंग्रेश सासन में रही समस्या के निप्तारे के लिए कुछ नहीं किया और जब मोदी जी ने सांतिपुर तरिके से समस्या का समाधन भी निकाला और बड़ी स्रद्हथा और गव्रों के साथ क्रोनों लोगों के स्रद्धा कंद्र स्री राम जन्वुमी मंदिर का सिलानियास कीए अज उसी का पवित्र दी है हरोज जो प्रदसन करते थे आप सभी ने भी देखे हैं आप सभी ने भी उनके कपड़े देखे हैं आज सभी लोग बड़े से बड़े नेता से लेकर छोटे से छोटे कारेकरता दग सारे कॉंग्रेसी काले कपड़े पहन कर आये थे प्रचिन रुप से उन्होंने एक संदेश भेदने का प्रयास किया है कि राम जनुल का जो सिलान्या सुवा को और अब जो भव्य मंदिर बनने जा रहा है दोनों के साथ हमारा विरोध है और हम इसी के लिए प्रद्शन करें कहने की तो हिम्मत नहीं है मगर आज भी इतनी जगें सिकस्त खाने के बाद भी कॉंग्रेस अपनी तुष्टी करण के इलादनी की छोट नहीं रही है मेरा स्पष्ट मानना है कि उन्होंने पांच अगस्त के दिन स्री राम जनुल मंदिर का जो सिलान्यास हुआ है मैं और मैं मानता हूं टुष्टी करण ने आजादी से अबदध डेश का बहुत मुक्सान किया है एसभ़ि लोगों ने तुष्टी करण की निती से तोबा करना है था झाल झाल